जय जय भोलेनाथ दोस्तों, तीन बज के अठारह मिनट और सारे स्टॉप लॉस हिट, बियर्स की सारी दुकान बंद, मेरी भी दुकान बंद। मैं इनडेफिनेट टाइम के लिए यूट्यूब में नहीं आऊँगा, भले ही निफ्टी सोलह हज़ार भी आएगा, वो तो आना ही है, लेकिन अब मैं इनडेफिनेट टाइम के लिए, क्योंकि उन्नीस हज़ार एक सौ ग्यारह को आज बचाया नहीं, इसका मतलब ये नहीं कि मार्केट नहीं गिरेगा। उन्नीस दो सौ आज टॉप पे बंद कर रहा है, आप, आप देखो उन्नीस दो सौ पे बंद कर रहा है, ठीक है। अब आप इसको पढ़ो, मैंने क्या लिखा, आज निफ्टी स्पॉट में क्लोजिंग अठारह नौ सौ अस्सी से उन्नीस हज़ार बीस के बीच आ सकती है as per my idea, and day's hike max could be उन्नीस एक सौ पचहत्तर अराउंड। आज का डे हाई बनेगा उन्नीस एक सौ पचहत्तर। And Monday a huge gap down is possible और a fifty points gap down at least, and beginning of a fall till तेरह जुलाई। बट इन एनी केस आज के लिए कुछ मत करो, उन्नीस एक सौ ग्यारह कट गया समझ लो, वो कटा ही अब तो। Strict stop loss, stay away from market, don't watch rates. देखिए ये सब बातें मैं नौ बावन पे लिख रहा हूँ क्योंकि मुझे पता है कि आज जो भी देखे, आज तीस तारीख है, जून महीना इसने रुलाना ही है। Stay away from market, don't watch rates as it will destroy your peace of mind only, because आज ये सिर्फ खून के आंसू ही रुलाएगा। And few people asked about month end puts of July in stocks as well as index, so be in them as July has not yet started. अभी तक जुलाई स्टार्ट नहीं हुआ। If you want to book loss also book only on Tuesday morning. अगर आपको लॉस बुक भी करना है तो आप लॉस ट्यूसडे मॉर्निंग को बुक करना, अभी मत करना क्योंकि मंडे से। But don't, but today don't average anything, just stay away and be in peace. Only after Monday afternoon will take all decisions. नौ बज के बावन मिनट। आज निफ्टी में स्पॉट में अठारह नौ सौ अस्सी से उन्नीस हज़ार बीस के बीच क्लोजिंग ये नहीं आई, ठीक है, क्योंकि मेरा, मेरे को लगा एक सौ ग्यारह के तो नीचे क्लोज करेगा, जो उस दिन का हाई है उन्नीस हज़ार ग्यारह, उस हिसाब से मैंने सौ पॉइंट ऊपर की सोचा था इसके नीचे तो क्लोज करेगा ही, लेकिन ये उससे भी and days high could be and Monday a huge gap down is possible. तो अब क्या होगा, चलिए पहले मार्केट देख लेते हैं। तो यहाँ पे क्या हुआ, अब दुनिया का एक शख्स भी आपको पुट के बारे में बात नहीं करेगा। जो पूरी दुनिया अभी पुट के बारे में बात करती थी, अब उसमें से एक शख्स भी आपको ये नहीं बोलेगा कि, और मैं बोलता हूँ यहाँ से पच्चीस अगस्त तक सुन, सुनते जाइएगा, मेरा कुछ नहीं है, मेरा ना, ना मैं वीडियो बनाऊंगा ना अभी मैं यूट्यूब में आऊँगा, भले तीन महीना छः महीना, नो बॉडी नोज, और शायद नहीं भी आऊँ।
बट आपको एक सच्चाई बता के जा रहा हूँ, इसलिए बता रहा हूँ कि अब ये चौदह हजार भी आ सकता है यहाँ से, इतना गिरावट देगा कि आप हर रेट पे आप कॉल बाई करोगे। जैसे क्या हुआ था जब मार्च में ये गिरा था तब आपको हर रेट में पुट दिखाई दे रहा था, और वहाँ से अप्रैल मई जून सोलह आठ सौ अट्ठाईस बीस मार्च के आसपास बना था, वहाँ से आज ये उन्नीस दो सौ बना दिया। हालांकि इतना तो मैं मान के चल रहा था कि आज आएगा, क्योंकि ये इतना नहीं आता तो कितने भी शॉर्टर है ना, वो आज दुनिया के कोई भी शॉर्टर होगा वो कट जाएगा। कौन सा आदमी बचेगा जो मंथ एंड के पुट ले रखा है, क्योंकि उसको कुछ फर्क नहीं पड़ेगा मंथ एंड। और मैंने आज साफ लिखा, किसी में भी आज एवरेज मत करना, किसी में भी। इसके अलावा मैंने एक पुट दिलाया अठारह पाँच सौ का इकतीस अगस्त का एक सौ चौदह रुपये में, और मैं बहुत दावे के साथ बोलता हूँ कि वो तीन सौ से लेके दो हज़ार की टारगेट दिखा सकता है। उसलिए इसलिए बोल रहा हूँ कि देखिए, पहले तो कहाँ गया, पहले तो ये देखिए यहाँ पे निफ्टी और BANKNIFTY में 140 और निफ्टी कहाँ गया, निफ्टी में आ चुका है 155। बाप रे बाप। अब एक बार चार्ट में देख लेते हैं, कैंडल देखिएगा आज की, क्योंकि अब तो अपना तो भैया 111 भी स्टॉप लॉस हो गया। अब मैं कोई किसी को कुछ नहीं ना आपको पुट लेना ना कॉल लेना, सिर्फ मैं अपना बता के जा रहा हूँ ताकि ये यादगार के रूप में याद रहे। अब ये निफ्टी क्या होगा, ये मंडे को ही गिरावट देगा, डेफिनेट देगा, ऐसा भी नहीं कि नहीं देगा, डेफिनेट देगा, क्योंकि आज इसने मंथली क्लोजिंग भी, एक मिनट, फाइव इयर्स मंथली क्लोजिंग भी इसने इतनी, इतना ज़्यादा पैसा बनेगा पुट वालों को कि कोई सोच भी नहीं सकता है, इतना भी बोल देता हूँ। क्योंकि इसने क्या किया, ये सॉरी यहाँ से नहीं, इसको फाइव इयर्स, हाँ ठीक है, ये जो ब्रेकआउट था इसको मार के अभी क्लोज हुआ। अब टेक्निकली तीन वाइट सोल्जर बन गए। अब नियम से तो तीन रेड कैंडल बन सकती है, या एक डोजी और दो रेड, ठीक है। तो आप इतना मान के चलो कि ये अगस्त तक इतना नीचे लाएगा कि कोई सोच भी नहीं पाएगा।
फिर भी मेरा स्टॉप लॉस हो चुका और मैं हार भी मान लिया भाई, क्योंकि मेरे तो आज भी कुछ बोलने वाला नहीं था, लेकिन मैंने आज सुबह के वीडियो में भी बोला आज 175 तक जा सकता है, क्योंकि वो एक्सट्रीम फियर तभी आएगा। एक्सट्रीम फियर जब तक नहीं आएगा सब लोग कॉल पुट से हटे, पुट से हटेंगे नहीं। मार्च में क्या हुआ था, ये मार्च था ना, ये रहा मार्च। मार्च में ये गिरावट कंटिन्यू तीन महीने से गिर रहा था, चौथा महीना गिर रहा था, तो आपको क्या लगा कि भैया खेल खत्म, अब मार्केट पूरा नीचे जाएगा। लेकिन यहाँ से जो रिवर्सल किया उसने, क्योंकि यहाँ गिरावट की ये हो गई हद, और इस गिरावट को इसने पूरी तरह से कवर कर लिया। आप देखो इस जगह से गिरा था मार्च में, ये BANKNIFTY है, सॉरी निफ्टी का भी ऐसा ही है, कोई ख़ास बात नहीं है, निफ्टी का भी यही चीज़ है, निफ्टी में भी यही चीज़ है, तीन महीना और ये मार्च में डोजी और ये भागा। तो एज it is चीज़ करेगा। अब यहाँ पे कोई भी पुट का नाम नहीं लेगा, कोई टीवी कोई बीवी कुछ नहीं लेगा। क्यों? किसी की हिम्मत अब होगी ही नहीं, अब सिर्फ पैसा ही पुट देगा। फिर भी अभी भी ये देखिए, इसको देखे ना तो इतना जगह खुल गया, लेकिन ये मंडे एक बहुत क्रूशियल डे है। किसी को भी पुट बाय करना होगा तो प्लीज़ मंडे आफ्टरनून को करिएगा। मैं अब ये महीना नहीं, मैं आने वाला ही नहीं हूँ, क्योंकि जब तक ये निफ्टी मुझे अट्ठारह हज़ार दो सौ एक सौ नहीं दिख जाए, जो कि मैंने तेरह तारीख तेरह तारीख तक का डेट लिया, और मुझे लगता है शायद नेक्स्ट वीक में ही दिखा देगा ये सब कुछ। ये इतनी बड़ी तेज़ी किया है, मैंने आज सुबह इसीलिए आपको उसके बारे में बात की। किसके बारे में? गिफ्ट सिटी की। तो इसने तीन तारीख को वहाँ पे ट्रेड स्टार्ट होगा, तीन तारीख यानी मंडे। उसके पहले इसने इतनी बुलिश पोजीशन बना ली कि अब वहाँ पे जम के शॉट मारेगा या प्रॉफिट बुकिंग करेगा और उन पे टैक्स फ्री रहेगा, क्योंकि ये लोग रजिस्टर्ड है वहाँ पे। सिर्फ तीन तारीख से ट्रेडिंग स्टार्ट हो जाएगी वहाँ पे। ये जो पोजीशन एस जी एक्स की भी है वो कैरी फॉरवर्ड वहाँ तक हो रही है और गवर्नमेंट उनको डॉलर में पेमेंट करने का वादा कर चुकी है, आप चेक कर लीजिए। तो ये सब प्रॉफिट बुकिंग अब इनकी आएगी और बहुत गंदी वाली आएगी। मुझे चौदह हज़ार के लेवल्स तक दिख रहे हैं अगस्त या सितंबर तक, चौदह हज़ार। अब आप कुछ भी समझिए इसको, ठीक है, मगर होना यही है। मंडे एक सरप्राइजिंगली बड़ा गैप डाउन खुल सकता है। क्यों बड़ा खुल सकता है वो भी देखते हैं।
क्योंकि आज कोई भी आदमी इस मार्केट में बच ही नहीं सकता, ठीक है। ये जो हाई बनाया है 273, 200 पॉइंट एग्जैक्टली, ठीक है, 72, 73, तो 200 पॉइंट। BANKNIFTY ठीक है, 400 पॉइंट कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है, इसके लिए ये चीज़ is not it. तो, तो बहुत बुरी वाली गिरावट अब, खाली ये छोटी मोटी नहीं है, इतनी बड़ी प्रॉफिट बुकिंग आएगी कि अनइमेजिनेबल, मैं बोल रहा हूँ अनइमेजिनेबल, किसी को इमेजिन नहीं रहेगा। लेकिन मेरा कोई भी आपको सलाह इसलिए नहीं है क्योंकि मैं फेलियर हूँ, ठीक है। तो ये मैं इसीलिए मैंने आज सुबह ये लिखा, आपको चाहता ये वाला भी दिखा सकता था होशियारी मार के, लेकिन मुझे नहीं, क्योंकि मैंने 111 बोला हुआ था और मुझे विश्वास था कि आज 111 के यहाँ तक तो ले जाएगा, लेकिन वापस 111 के नीचे ला के बंद करेगा। मगर कैंडल, और मैंने आज की क्लोजिंग मुझे एक्सपेक्टेड थी 19,020 के आसपास, मतलब मैं, मुझे ग्रीन क्लोजिंग तो कंफर्म थी, मतलब क्योंकि हमारा 18,972 पे क्लोज था, मगर मुझे लगा था कि यहाँ से यहाँ तक लाएगा वापस, लेकिन ये लेके गया इस लेवल पे लास्ट में, तो फिर टाइम नहीं बची इसको, ठीक है ना। ये दिन भर थोड़ा हिलाते रहा 140-50 आसपास, फिर लास्ट में इसको क्रॉस किया। अब इसमें मेरा मानना है कि मंडे एक इतना वाइटल डे है कि आप सोच भी नहीं सकते हो। पूरा वर्ल्ड मार्केट मंडे को एक बड़ा रेड बन सकता है, लेकिन कोई कंफर्मेशन नहीं है, क्योंकि हमको जो भी डिसीजन लेना है मंडे आफ्टरनून के बाद लेना है। ये मैंने साफ लिखा है कि हमको पुट में भी रहना है कि नहीं रहना है, ठीक है। क्योंकि आज आपका, मैंने बोला आज खून के आंसू रुलाएगा, क्योंकि
ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਸਮਝਾਵਾਂ ਕੀ, ਨਾ ਤੇਰੇ ਬਿਨਾਂ ਲੱਗਦਾ।
आज जब इसने, आज जब इसने यहाँ तक लेके गया तो अब इसका कोई भी तोड़ नहीं है। एनीवे, जय जिनेंद्र, जय भोलेनाथ। कंप्लीटली फेल, मगर ये मुझे आज का मूव बहुत पसंद आया, क्योंकि ये मूव नहीं आता तो ये पुट की जितनी लोग लेके रखे वो कोई भी हटते नहीं। अब, अब इनको पुट लेना है, क्यों, वो भी देखते हैं हम लोग।
और एक चीज़ देखिएगा, आपको ये भी सिखा तो देता हूँ, काम आ जाएगा आपके। इस मंथ में क्यों बड़ी गिरावट आएगी देखिए, एक तो करंट वीक का पुट हो गया, पीसीआर हो गया 1.63 वीकली करंट वीक का 6 तारीख वाली का, तो 6 तारीख को भी बड़ी गिरावट, मतलब 6 तारीख वाली वीक में भी। 13 तारीख का पीसीआर है 1.5, और इंटरेस्टिंगली 20 तारीख वाला देखोगे आप तो 2.14 हो गया। मतलब 20 तारीख पहुंचते पहुंचते निफ्टी में जो आज की क्लोजिंग है उन्नीस दो सौ, इससे मिनिमम 800 से 1000 पॉइंट निफ्टी आपको डाउन हो जाएगा। ये 20 तारीख पहुंचते पहुंचते, मैं एकदम टेक्निकल से आपको समझा रहा हूँ, ठीक है। लेकिन सब मैं तो बोलता हूँ सारे कॉल बाई करो अब 20,000 वाले, ठीक है, क्योंकि अब पुट कहाँ देगा कुछ पैसा। आज का लेवल मैंने सुबह के वीडियो में बोला था, तो ये कंफर्म है। जय जिनेंद्र, जय भोलेनाथ, जय। BANKNIFTY का भी देख लेते हैं एक मिनट क्या हुआ है। 1.46 कोई खास नहीं है। 13 तारीख 1.29, ये भी 20 तारीख, इसमें भी बहुत बुरी तरह 2.62, मतलब 20 तारीख आते आते BANKNIFTY में शायद ढाई तीन हज़ार पॉइंट की गिरावट आ जाएगी, जो करंट लेवल है वहाँ से ढाई हज़ार पॉइंट के आसपास ये इसमें दिख रहा है। एनीवे ये अभी की बात कोई मतलब नहीं है। मार्केट एक बार देख लेते हैं क्या फाड़ा है भाई, क्या फाड़ा है, इसको बोलते हैं फाड़ना। 189 ऑल एंड्स गॉन। जय जिनेंद्र।